नमस्कार कबर समय जगत में आपका स्वागत हैं मैं हर्शिता जोरी आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तबार्ट इटार्सी के अटल पार्क के खुलने से लोगों में हर्श का महौर लंबे समय से कोरोना संक्रमणकाल के दौर के बाद इटार्सी में लोगों को स्वक्षेवं खुले वातावरण में आवाजाही के लिए अटल पार्क को प्रशासन द्वारा खोल दिया गया है अटल पार्क के खुलने से बच्चों, ब्रधजनों, खिलाडियों में हर्श व्याप्त है साथ ही लोगों को प्रदूशन रही तुस्वक्ष वातावरण में तहलने और घूमने को मिल रहा है पार्क खुलने के प्रशासन के निन्ने से लोगों को राहत मिली है साथ ही पार्क में आने के लिए लोगों से अपील की गई है इतार्सी के लिए नई सोगाज, हमारा जी जो अटर पार्क है ये सुबह एवं शाम दो-दो घंटे के लिए खोल दिया गया है इतार्सी के नागरिकों के लिए वो इसका लाप्राप्त कर सकते हैं और तरो ताजा हवा प्राप्त कर सकते हैं इस करण तरो नागवनसी जी जो हमें ये बताएंगे कि इस अटल पार्क को बने से वने क्या लाप प्राप्त हो रहा है कोरोना के वाज़े से बंदों कई है तो तो कोड़ी परचान जा रही तो में सुबह रोज आता हूं तो यहां पर अच्छा लगता है और सोबह के माहूल में हरा बायू मिन्ती है यहां पर कापी बीटर लगता है और आसपास के रिया दिरह में हम प्य्क्रा नुद्ड फ्रोब्लम जाती इती पर यहां पे ँघरर प्रवाइब करने का और जडिया भी बहुत अच्छा है और बेटने का शुकुन सा लगता है यहां पर शाम को भी आते हैं किया आपको भी आता हूं प्रवाइब करने और अपनी जोगिंग करने के लिए इस पार्क का प्योग करते हैं हम अभी आतल पार के हरुमान मंदिर में हैं और वहां पर रमाकान्त पंडित जी हैं जो हमें बताना चाहेंगे कि यहां पर पार्क में किस प्रकार का माहुल त्यार हो चुका है पार्क खुलने पर जिला प्रसासन अधिकारी शेवम आदरी सिस्थिता सर्मा जी का आभार ब्यक्त करता हूं और अभी पबलिक कम आ रही है इसलिए कम आ रही है क्योंकि दिवाली का सीजन है लोग काम धाम जहरा पोशन कर रहे हैं आएंगे धिमें लिए और पार्क कुलने से जो बिर्द लोग हैं बच्चे थे तब बचारे थोड़ा धिमें धिमें आना सुरू करते समझ जगत के लिए टार्सी से डॉक्तर प्रताप सिंग वर्मा की रिपोर्ट